वेलकम बैक टू माई ब्लॉग, तो आज है संड़े तो हाप सो को हैंप संड़े, तो आज मैं भी स्वास्वाबी किचन में हूँ और नास्ता बनारी हूँ तो जो नास्ता में है हमारे पुखोड़ी बन रही है, कुम्रू जो पंकी नोकी है, उसकी पुखोड़ी बन रही है आपको बहुत ही टेस्टी लगते हैं यह देखिए खाने में बहुत ही अच्छा लगता है तो आप ट्रॉरू ट्राइ केजिएगा तो जो है गोड़ा को पतला पतला पीसेस में काट सकते हैं उसमें जीरा पौड़ा धनिया पौड़ा में तोड़ा सा जवाइन हल्दी नमक द होती है ज्यादा हाड भी नहीं होती है तो इस तो यह बहुत कम पानी के साथ बनाईएगा क्योंकि बहुत जल्दी जो है पानी छोड़ता है तो आप लोग जोरू बना के ट्राइ किजिएगा पकोड़ी तो अपनी जैसे देखा कि मैं पकोड़ी बना रही थी नास्ते में जो हमाने कानी हो चुका है नास्ता हो क्या है और स्यर्दी जैसे तो सब्ले कर लिया है ऊघर के सायद में 오ución स्रम कोई है अन। काम बगरा करना है घर के सारे काम पड़े हुए है भी काम नहीं हुआ है और सायद साम में हम फिर से आज एक reception party में जा सकते हैं पर 50-50 है जा भी सकते हैं और नहीं भी तो अगर जाएंगे तो फिर से आप लोग को दिखाएंगे पार्टी में हम जाएंगे तो मैं अपने जो पूरे घर में जहाड़े लगा रही है तो मैं अपने कमरे से स्टार्ट करके नीचे जाते हुए नीचे के कमरों में लगाऊंगी किचन में लगाऊंगी बरामडा में लगाऊंगी और पूरे घर में जाब लगाएंगे उसके पोचा है और थोड़े बहुत कपड़े रहेंगे बहुत होँगी फिर और जो अकर कुछ काम रहेंगे तो मैं यह सब नहाने के पहले कर लूँगी तो यह मेरा है जो डेली का रूटीन है जो मैं फॉलो करती हूँ यहां जो है मैं किचन में आ चुकी हूँ मेरा नहाना हो चुका है मेरा स्कीन केर जो होता है वो सब हो चुका है उसके बाद मैं खाना बनाने के ला आई हूँ दोपेर का खाना बन रहा है तो यहां मैं कोई सबजी आपको नहीं दिखा रही हैं क्योंकि सबजी जो है माने बना में दिखीयत चैनल के में चाटनी बनां। जो है टमाटर भी कटते जा रहा है और डाल चावल बनते जा रहे हैं तो बस इतना ही है दोबैर के खानों में में दोङगी स्थी टेंचेज बाक़ो बद में चट्णी बढारा को की से में भाल रख जाएका उसके बन चक्जायेगा क्योंकि मेरे बीटे अभीर के लिए हमारे लिए दाल नहीं बना है और यह टमाटर के चन्नी जो मैंने बनाया है तो बस हमारा जो लंच है पूरा रेडी है तो बस गुड आप्टरणून तो अभी दोपैर हो चुका है और जैट अभी खाना खाके उपर आई हम अपने कमरे में तो वी टाइम जो है ढ़ा ही बज रहे है जाष्ट खाना खाके आई हम जो किचन का जो काम है सब हो चुका है तो देखती हम क्या करें हम तो या तो सोंगी या थो पाटी हमें हमारा जाना जो cancels हो चुका है तो कि हमारा cancels भा मतलब हम हम और मा नहीं जाएंगे husband और पापा ही जाएंगे ठीक है कोई बात नहीं यही तो डेय थे हम अपनी में जbery चानी भी नहीं मुझे भी जाने का मन नहीं था तो अच्छा ही हुआ husband और पापाई जाएंगे तो बस Sunday का जो है दुपर हो चुका है साम भी हो जाएगी रात भी हो जाएगी और Sunday खतम तो बस मिलती है थोले दे में आप लोग से लोग से बात करने के बाद मैंने तुझे थोड़ा फोन में देखा उसके बाद मेरी आक लगई तो मैं सो गई और उसके बाद यहां मैं नीचे जा रही हूँ तो मेरा फेज देखर आपको पता ही चल जाएगा कि मैं सो कर उटी हूँ और नीचे जा रही हूँ क्योंकि पांच बच चुके हैं और उसके बाद मैंने मैं सोचा कि जगर में चाड़ी लगा देती हूं वैसी घर गंदर नहीं रहता है नहाने के पहले में अच्छे तासे दे देती हूँ और थोड़ा बहुत नीचे का ही जो पाठ है वहीं पर में चाड़ी रहता है तो यहां मैं किछन मit अगई हूँ दूद बाहर निकलेगी चाय बनाना है और शाम का टाइम है तो और फिर को भी दूद दिना है तो चाय बनाओंगी और उसे दूद देंगे तो यहां देखिए चाय जो बिल्कुल मेरी रेडी है बहुत अच्छे से पक चुकी है और कलर देखिया तो पता चल गया हो के चाय बहुत ही टेस् है सब्जी वेगरा काट लिया और यहां मैं आलू बैगन की सब्जी बना रही हूं तो प्याज मैंने बारी काट के तेल में जोंग दिया है और यहां तो यहां देखिये सब्जी मेरी लगबग बनका तयार है तो यहां मेरी जो मसाला है वह पक चुका है इसमें मैं पानी द तो बस आज के रात का खाने का मेन्यू यही है रोटी और सबजी तो बस यहां हमारा खाना पीना भी हो चुका है मैं अपने कमर में आ गई हूं और इस किचन का भी सब काम खतम हो चुका है तो बस उसके बाद जो है अपना टाइम सुरू होता है अपने पर टाइम देना तो य कर रहा हुँ और यह मेरा डेली का ही रूटीन होता है जो मैं ऐसा करती हूं यहां मैं ब्रец करोंगी इसके बातं है करोंगी तो खाने गडिक अब डाफ मेंड़ार रहती है Who सब कर Trows चेरे पर धूल डश्ट सब तेल बगरा क्रीम बगरा रहती है तो रात को अपने स्कीन को आराम देना चाहिए क्योंकि इससे अच्छा रहाता है स्कीन को भी रेष्ट मिलता है तो बस यहां पर मैं फेस वोस करूँगी और अपना जो फेस वोस करने के बाद अपना क्रीम बगरावें लगाऊंगी बस तो यहीं मेरे सारा दिन का काम खतम होता है यह डिली का मेरा ही रूटीन है सेम ही रहता है थोड़ा सा आगे पीछे होता है और बाकी जो है एक ही रूटीन मेरी चलती है तो यहां मेरा जो face wash बगरा हो चुका है तो बस आज को इतना ही मेरा वीडियो मैं यहें पर ख़़म करती हूँ अगर मेरी वीडियो थोड़ी भी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक सेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक लिए बाबाई गुड नाइट